टैक्स से जुड़ी परेशानियों से आपके कारोबार का पूरा विवरण तैयार करने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
नमस्कार। जानेंगे कि इस कारोबारी सप्ताह नॉन agri कमोडिटीज़ यानी बुलियन, basemetals और एनर्जी कॉम्प्लेक्स में क्या रुझान देखने मिल सकता है। तो फंडामेंटली अगर हम शुरुआत करें तो इस हफ्ते का जो थीम था या उसके पहले भी अगर हम मीडियम टर्म की बात करें तो हमने देखा है कि रशिया और यूक्रेन के बीच में जो तनाव जारी है और साथ ही साथ यूरोपियन देशों का इन्वॉल्वमेंट है या अमेरिका का भी जो इस चीज़ में इन्वॉल्वमेंट है, इसको लेकर कमोडिटीज़ मार्केट में काफ़ी उथल-पुथल हमें देखने मिली है। क्योंकि रशिया जो है वो कमोडिटीज़ खास करके मेटल्स और एनर्जी, एनर्जी में भी अगर हम नेचुरल गैस की बात करें तो उसका काफ़ी मेजर सप्लायर है। इनफैक्ट यूरोप का सबसे बड़ा सप्लायर है नेचुरल गैस का। तो ये एक मेजर थीम हमें देखने मिली पिछले सप्ताह सप्ताह। साथ ही साथ जो फेडरल रिज़र्व की बैठक हुई जहाँ पर फेडरल रिज़र्व ने काफ़ी एक हॉकिश जिसे हम कहते हैं स्टांस लिया है, यानी इंटरेस्ट रेट्स को बढ़ान के बढ़ाने को लेकर जो अटकलें लगाई जा रही थी उसको उन्होंने सच साबित किया और इनफैक्ट जो उम्मीदें थी उससे भी ज़्यादा एक अग्रेसिव स्टांस लिया है, जिस वजह से हमें कमोडिटीज़ मार्केट में काफ़ी हद तक जो है वॉलेटिलिटी देखने मिली। तो ये दो मेजर इवेंट्स हैं जिन्होंने पिछले हफ्ते तो मार्केट को मूव किया ही है, लेकिन आने वाले कुछ हफ्तों में भी इम्पैक्ट रहेगा, खास करके रशिया और यूक्रेन का जो कॉन्फ्लिक्ट किस तरह आगे हमें देखने मिलता है उसका इम्पैक्ट हमें सारे ही कमोडिटीज़ पे देखने मिलेगा। तो ये एक बैकग्राउंड है, इसको लेकर हम चर्चा करते हैं इंडिविजुअल कमोडिटीज़ के ऊपर। तो शुरुआत gold और silver से ही करते हैं। तो हफ्ते का जो शुरुआत थी वो तेज़ी से हुई थी। हमने देखा कि gold 48,900 तक के स्तर को छू पाया, क्योंकि रशिया और यूक्रेन को लेकर जो जियोपॉलिटिकल टेंशन्स थी वो gold को सपोर्ट कर रही थी। और डेफिनेटली जब भी तनाव होता है जियोपॉलिटिकल फ्रंट पे तो हम देखते हैं कि gold में बाइंग देखने मिलती है और वही अब भी हमें देखने मिला। लेकिन जो बुधवार को हमने फेडरल रिज़र्व की बैठक के बाद gold को टॉप बनाते हुए देखा 1855 डॉलर के आसपास, उसके बाद लगातार एक सेलिंग देखने मिली है। उसका कारण ये है कि जैसे मैंने अभी कवर किया था कि एक ओवरली अग्रेसिव स्टांस फेड ने लिया है यानी उम्मीद से ज़्यादा अग्रेसिव स्टांस लिया है। उसके चलते डॉलर इंडेक्स जो अंतर्राष्ट्रीय बाज़ारों में डॉलर ट्रेड करता है, उसके वैल्यू लगभग दो परसेंट हमें बढ़ते हुए दिखे एक ही हफ्ते में, जिसका दबाव हमें gold और silver दोनों पे ही देखने मिला। तो आने वाले हफ्ते में gold में जो फ़िलहाल जो करंट ट्रेंड है सेलिंग का, ये जारी रहने की उम्मीद है। 47,800 टू 900 की जोन थी जो पहले एक सपोर्ट हुआ करता था, वो अब एक रेजिस्टेंस है। तो उछाल पे बिकवाली की सलाह होगी और 47,300 के लेवल जो हमने जनवरी के शुरुआत में या इवन दिसंबर में देखे गए थे, वो दोबारा टेस्ट होने की अप्रैल वायदा में पॉसिबिलिटी दिख रही है। इसलिए उछाल पे फ़िलहाल बिकवाली करके चला जा सकता है। वहीं पर चांदी में हमने इकसठ हज़ार के करीब की क्लोजिंग देखी है, यानी पिछले हफ्ते ही या उससे पहले हमने देखा था कि पैंसठ हज़ार पाँच सौ के स्तर देखे गए थे, वहाँ से करीबन चार से साढ़े चार हज़ार रुपये की बिकवाली हुई है। हल्की सी मुनाफा वसूली हमें देखने मिल सकती है, यानी बासठ हज़ार से बासठ हज़ार दो सौ तक हमें शुरुआती दौर में एक रिलीफ रैली देखने मिलेगी। लेकिन ऐसा लगता है कि जब तक सिक्सटी थ्री थाउजेंड के नीचे प्राइस रहेंगी तब तक रुझान जो है वो नीचे की तरफ होगा और हम साठ हज़ार के स्तर जो अगेन जनवरी बिगनिंग में या दिसंबर में भी देखे गए थे वो दोबारा देखने मिल सकते हैं। तो gold और silver में फ़िलहाल दबाव में रहेगा मार्केट और as of now selling on rallies की स्ट्रेटजी लेकर चलना चाहिए। वहीं पर जो सबसे ज़्यादा वॉलेटिलिटी देखने मिली है वो एनर्जी कॉम्प्लेक्स में देखी गई है। नेचुरल गैस से शुरुआत करते हैं क्योंकि जैसे मैंने अभी बताया था कि नेचुरल गैस का सबसे बड़ा सप्लायर है रशिया, जो जर्मनी और बाकी यूरोपियन देशों को गैस सप्लाई करता है। और अगर वहाँ पर वॉर जैसी सिचुएशन हो जाती है तो हो सकता है कि रशिया नेचुरल गैस का जो सप्लाई है वो काफ़ी हद तक रेस्ट्रिक्ट करे या कट ऑफ कर दे यूरोप यूरोपियन देशों को, जिससे वहाँ के जो दाम है जो ऑलरेडी रिकॉर्ड स्तर पर चल रहे हैं वो और ऊपर जा सकें। तो इसके चलते हमने एक फियर्स शॉर्ट कवरिंग आते हुए देखा नेचुरल गैस में, जहाँ पर हम इसके पहले देख रहे थे कि दो सौ पैंसठ तक के भी लो एम सिक्स पर बनाए गए थे, वहाँ पर दो सौ, तीन सौ पैंसठ के हाइज देखे गए और क्लोजिंग भी जो है वो 350 के ऊपर की देने में कामयाब हुई है प्राइजेस। शॉर्ट टर्म बेसिस 315 से 320 का एक महत्वपूर्ण सपोर्ट है, जब तक ये होल्ड कर रहा है तब तक डिप आ सकती है, लेकिन जब तक इस स्तर को होल्ड कर रहा है तब तक जो शॉर्ट टर्म रुझान है वो तेज़ी का रहेगा और हम नेक्स्ट जो टारगेट है वो 390 से तीन सौ पचानवे का देख पाएंगे। तो फ़िलहाल एक काफ़ी बड़ा मूव हमें नेचुरल गैस में देखने मिला है और जिनकी भी शॉर्ट पोजीशन है मैं रिकमेंड करूंगा कि वो अपनी पोजीशन को लॉक इन करके चलें या हेज करके चलें आगे वाले कॉन्ट्रैक्ट से, क्योंकि वॉलेटिलिटी ज़्यादा रहने की उम्मीद है और शॉर्ट टर्म में प्राइसेस ऊपर जाने की ज़्यादा संभावना है।
वहीं कच्चे तेल में भी हमने रिकॉर्ड स्तर आते हुए देखे। 2014 के बाद का सबसे हाईएस्ट लेवल ब्रेंट crude में यानी इक्यानवे डॉलर के करीब के हाईएस्ट देखे गए। वहीं डब्ल्यू डी I crude अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में अट्ठासी डॉलर प्रति बैरल का देखा गया। डोमेस्टिक markets में भी हमने 6650 के ऊपर के स्तर देखे, हालांकि जो क्लोजिंग थी वो 6530 के करीब आई है। आने वाले आ, कुछ सेशंस में हो सकता है कि शुरुआती दौर में हमें एक करेक्शन देखने मिले, क्योंकि 6140 से लगातार 500 पॉइंट की बढ़त हमने पिछले हफ्ते देखी है। आ, लेकिन आ, जो बड़ा नज़रिया है, बड़ा रुझान है, मैं पहले भी कवर कर चुका हूँ कि 7000 से 7100 तक का लक्ष्य है, वो अभी भी मैं मेंटेन करूँगा कि डिप बाइंग इसमें रिकमेंडेड है कच्चे तेल में, और ओवरऑल 7000 से 7100 का मीडियम टर्म लक्ष्य हम देख पाएंगे। अगर यूएस और यूक्रेन के बीच हालात और बिगड़ते हैं तो इससे कच्चे तेल में जो रैली है वो काफ़ी हद तक बड़ी रैली हो सकती है, लेकिन क्योंकि एक इवेंट डिपेंडेंट चीज़ है तो उसे हमें देखना ज़रूरी है कि किस तरह से ये जो इवेंट है ये पैन आउट होता है। वहीं basemetals में भी हमने देखा काफ़ी उठापटक देखी गई, जहां हफ्ते की जो शुरुआत हुई थी वो बढ़िया तेज़ी के साथ कॉपर में हुई थी, 760 तक के भी स्तर देखे गए थे। आ, लेकिन हम पिछले कुछ हफ्तों से देख रहे हैं कि 760 पे एक रेजिस्टेंस फेस होता हुआ दिखता है और ब्रॉडर रेंज जो है वो 740 से 60 की थी। हालांकि हफ्ते का जो क्लोज़ है वो 740 के नीचे दिया है प्राइजेस ने। ऐसा लगता है कि एज ऑफ now 745 से 748 के करीब रेजिस्टेंस है और अगर उछाल आता भी है तो इससे ज़्यादा प्राइजेस शायद नहीं जा पाएंगी और डाउन साइड में 730 से 728 तक के स्तर हमें शॉर्ट टर्म में कॉपर में देखने मिलेंगे। वहीं पर पॉजिटिव साइड पे आ, मुझे लगता है कि जिंक और एल्यूमिनियम ये दो जो कमोडिटीज़ हैं ये पॉजिटिवली ट्रेड करेंगे। एल्यूमिनियम का one of the largest suppliers Russia है। अगेन वहाँ पर अगर कुछ दिक्कत होती है तो एल्यूमिनियम के सप्लाई पे काफ़ी इम्पैक्ट हो सकता है, जिसके चलते हमने देखा कि 250 के करीब के स्तर भी एल्यूमिनियम में देखे गए हैं। और अगर हम रिफ्लेक्ट करें तो पिछले दो महीनों में 200 के स्तर से लगभग लगातार एक तेज़ी आई और हमने 20 से 25 फ़ीसदी के गेंस इन दो महीनों में आते हुए देखे हैं। और फिलहाल एज ऑफ now भी 240 के ऊपर जब तक स्टे कर रही हैं प्राइसेस तब तक 255 तक दोबारा जाने की पॉसिबिलिटी बनी हुई है। वहीं जिंक की भी बात करें तो इमीडिएट तौर पर दो सौ बयानवे और दो सौ तिरानवे का एक सपोर्ट जोन है। इसके ऊपर जब तक जिंक टिकी हुई है तब तक 303 और उसके बाद 309 तक के स्तर भी हमें जिंक में देखने मिलेंगे, ऐसा मेरा मानना है। तो ये दो जो काउंटर्स हैं ये पॉजिटिवली ट्रेड कर सकते हैं। निकल दायरे में ट्रेड करेगा, लेकिन ये हो सकता है कि जो दायरा है वो 1660 से लेकर 1740 का हो, यानी एक 1820 जो हमने कवर किया था कि पिछले हफ्ते काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसके ऊपर अगर प्राइसेस नहीं निकलती तो हमें एक बड़ी करेक्शन 1700 तक देखने मिलेगी, वही हमने देखा। तो उसके बाद एक ठहराव या एक रेंज बाउंड कंसोलिडेशन की ज़रूरत है और वही हमने दे, हमें देखा देखने मिलेगा आने वाले कुछ सेशंस में, ऐसा मेरा मानना है।
आ, तो ये था एक जायज़ा कि जो मेजर agri कमोडिटीज़ हैं, sorry major non agri commodities हैं, खास करके gold, silver, basemetals और प्रेशियस मेटल्स, उनमें आने वाले कुछ दिनों में क्या रुझान देखने मिल सकता है। धन्यवाद।
आपके हर बिल को बनाने और उसका हर हिसाब रखने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।